हरियाणा विधानसभा चुनावों के मद्देनज़र बीजेपी ने तीसरी बार TIGAON VIDHANSABHA सीट से राजेश नागर पर विश्वास जताया और उन्हें इस बार फिर से टिकट दी गई है। पहले तो सबसे पहले बधाई आप।
धन्यवाद बहुत बहुत।
किस तरह की चुनौतियां देखते हैं इस बार तीसरी बार में?
देखो, चुनौती कहीं भी नहीं है। 2019 में भी TIGAON VIDHANSABHA हरियाणा की 90 की 90 विधानसभाओं में सबसे ज़्यादा मत लेकर, सबसे ज़्यादा वोट लेकर 90 की 90 विधानसभा में पहले नंबर पर आई थी। और आज जो लोगों का प्यार, आशीर्वाद जो कल से टिकट की घोषणा होते ही मुझे मिल रहा है, मुझे पूर्ण विश्वास है, पूरी उम्मीद है कि 2024 में हम अपना ही रिकॉर्ड तोड़कर फिर से पहले नंबर पर, उन पहले से ज़्यादा मत लेकर, पहले से ज़्यादा वोट लेकर हम जीत कर आएंगे।
आपके विधानसभा चुनाव के, आपके विधानसभा क्षेत्र के बारे में कहा जाता है कि यहाँ सबसे कम काम हुए हैं, क्या कहेंगे आप?
देखो, मैं अगर काम की बात करूँ, गिनवाने लग जाऊँ तो बहुत समय लग जाएगा, फिर भी मैं मुख्य मुख्य काम आपको बता देता हूँ। 400 करोड़ से ज़्यादा की लागत से विज्ञान भवन जो हमारा सेक्टर 78 बतौले में बन रहा है, उसका काम चल रहा है। महिला कॉलेज हमारा नचौली में बनकर तैयार हो गया है। आईटीआई हमारी तिगांव में हरियाणा की सबसे बड़ी ITI, digital ITI, model ITI जिसमें 54 ट्रेड है, वो भी चालू हो चुकी है। इस तरह से टाउन पार्क हमारा सेक्टर 30 में, हमारा इंडोर स्टेडियम सेक्टर 30 में, हमारा सड़कों की बात करें, चारों तरफ सड़कों का काम चल रहा है और सड़कें चारों तरफ सड़कों का जाल बिछ चुका है। चाहे हम खेड़ी से मजावली तक की बात करें, फरीदा FARIDABAD से तिगांव की बात करें, 4 लेन की, बल्लभगढ़ तिगांव मजावली की बात करें, दो बिजली के सब स्टेशन हमारे बनकर तैयार हो गए 78 सेक्टर में और 37 सेक्टर में। अमृत योजना के तहत काफ़ी कई सौ करोड़ का काम हमारा जो हमारी कॉलोनियाँ बसंतपुर, पल्ला, सेतपुर, उसमें सीवर का, पानी का और सड़कों का काम हो गया और हो, हो चुका है। 10-1% काम रह गया, उन पे भी काम चल रहा है। स्कूलों की बात करें, अपग्रेड, बहुत स्कूल अपग्रेड करा दिए हैं और बहुत स्कूलों की नई बिल्डिंग बनकर तैयार हो गई है। इस तरह से मैं अगर काम गिनवाने लग जाऊं तो पहले बिजली 10 से 12 घंटे आया करती थी, आज 24 घंटे सभी गाँव में और सभी हमारे शहर में सबको बिजली मिल रही है।
सबसे बड़ी चुनौती या सबसे बड़ी शिकायत सफाई व्यवस्था, टूटी सड़कों को लेकर शहर, आम जो शहरवासी हैं उनकी रही है।
देखो, सड़कों का काम देखो, जो पहले जब से 2014 के बाद हमारी सरकार प्रदेश में भी देश में भी आई, उसके बाद आप देखेंगे हाईवेज़ कितने हमारे बन रहे हैं, हमारी इंटरनल जो स्टेट हाईवेज़ है वो कितने बने हैं।
देखिए, लोगों को रोज़ हाईवे पर नहीं जाना, लेकिन जो लोकल सड़कें हैं, जो लोकल गंदगी या जिस तरह के अंबार लगे पड़े हैं शहर भर में कूड़े के, उससे लोग, लोगों को रोज़ दो चार होना पड़ता
देखो, बीच में कुछ समय थोड़ी सी दिक्कत आई थी जब इको ग्रीन जो एक सफाई का जो कंपनी टेंडर जिस कंपनी के पास था उसको ब्लैक लिस्ट कर दिया गया था, तो उसने कुछ बीच में काम आ, कुछ समय के लिए रोक दिया था और फिर वो कोर्ट भी चला गया, कोर्ट से भी हमने उसके स्टे को खारिज किया, तो उस थोड़ी दिक्कत आई थी, पर अब दोबारा से वो दिक्कत हमने समाप्त करके नई कंपनियों को टेंडर दिए हैं सफाई के और वो काम चल रहा है। और सड़कों की बात करें, चारों तरफ सड़कें नई बनाई गई हैं, चाहे दो हज़ार चौदह से के बाद इतनी सड़कें हमारे विधानसभा में बनी है जो पहले कभी बनी नहीं थी, और नई सड़कों के अलावा जो पुरानी सड़कें थी उन पर भी रिपेयर का काम हुआ है, उनको भी नई नए सिरे से बनाया गया है।
जिस तरह से कुछ लोग कहते हैं कि कांग्रेस की हवा है, आपका क्या मानना है?
देखो, अगर कांग्रेस की हवा होती, पहले इनके नेता ये कहते थे कि हम अकेले अपने दम पर लड़ेंगे, हम किसी के साथ गठबंधन नहीं करेंगे, किसी के साथ समझौता नहीं करेंगे। आज आप पार्टी से भी समझौता करने को तैयार है, एसपी के साथ भी समझौता कर, करने को तैयार है, एनसीपी के साथ भी समझौता करने को तैयार है। इनके अंदर कितनी गुटबाजी है, कितने गुट इनके अंदर है, तो ये कहाँ लड़ाई हमसे लड़ेंगे? अपनी लड़ाई तो लड़ नहीं पा रहे, आपस में ही लड़ाई इनकी हो रही है, आपस में गुटबाजी इनकी हो रही है, तो ये कहाँ से हमसे लड़ाई लड़ेंगे?
बीजेपी ने भी पूरी टिकटें अभी तक घोषित नहीं की हैं।
देखो, ये हाईकमान और हमारा पार्लियामेंट्री बोर्ड तय करता है कि भी टिकटें किसको दी जाए, कब दी जाए, कैसे दी जाए। तो ये अभी हमारी कुछ टिकटें रह गई हैं, उनको जल्दी उनकी घोषणा हो जाएगी। अभी मोदी जी अभी बाहर गए हुए हैं, जैसे ही वो आते हैं, आते ही उनकी जो हमारी बची हुई टिकटों की घोषणा कर दी जाएगी।
अगर जनता तीसरी बार दूसरी बार मौका देती है तो क्या वादे करना चाहेंगी जनता?
देखो, मैंने जो कुछ काम रह गए, चाहे हमारे बाईपास की बात करें, बाईपास जो हमारा सेक्टर आठ आठ से तिगांव और खरोड़ा के लिए जाएगा, जो मझावली पुल बनने के बाद जो जाम लगने की एक दिक्कत आ सकती है, उसके लिए हमने एक फ़ाइल कंपनी पास करा दी है और सीएम साहब से मंजूरी भी हमारी मिल गई है। आचार संहिता समाप्त होते ही उस पर काम होगा। हमारा एक इंटरनेशनल इंडोर स्टेडियम हमें यहाँ पर मिले ग्रेटर FARIDABAD में, उसके लिए भी हमने सीएम साहब से मंजूरी ले ली है। केंद्रीय विद्यालय हम यहाँ पर बनाना चाहते हैं, उससे केंद्र से मंजूरी हमें मिले। एक टाउन पार्क हमें आ, मिले ग्रेटर FARIDABAD को, उसके लिए भी आगे का एक हमारा एक विज़न है, सोच है कि हम इसको एक ग्रेटर FARIDABAD में अपने एक टाउन पार्क बनाए। एक पार्क हमारे कॉलोनीज़ जो हैं पल्ला सेतपुर, बसंतपुर, अगवानपुर, वहाँ पर एक आ, पार्क बनाए। एक एक 200 बेड या 100 बेड का या सीएससी एक हमारे पल्ला बसंतपुर सेतपुर की तरफ बने, उस पर भी हमारा एक विज़न है कि हम आगे आने वाले समय में उसको उसकी मंजूरी हमें मिले।
कितनी बड़ी जीत की उम्मीद करते हैं?
मैंने कहा ना, पहले भी हरियाणा में नब्बे विधानसभा में पहले नंबर पर आए थे, इस बार भी हरियाणा में पहले नंबर पर आएंगे और पहले से बड़ी जीत हम आपकी हमारी TIGAON VIDHANSABHA की होगी।
कोई बड़े कोई फिगर देना चाहेंगे?
देखो, फिगर तो अब ये जनता बताएगी और जनता जनार्दन है, जनता जो आ, फैसला करेगी आपको भी पता लग जाएगा।
चलिए, धन्यवाद। तो ये थे निवर्तमान विधायक राजेश नागर जो कह रहे हैं कि पिछली बार से बड़ी जीत होगी। हालांकि पिछली बार का उन्होंने दावा किया कि हरियाणा के सबसे बड़ी जीत थी उनकी, लेकिन इस बार का जो मार्जिन होगा वो उससे भी ज़्यादा होने वाला है। हरियाणा तक के लिए FARIDABAD से सचिन गौड़।